Bolta Rajasthan के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। लोकतंत्र के महापर्व का रिजल्ट घोषित किया जा रहा है हिंदुस्तान भर में, पूरे देश में। और हम बात करेंगे राजस्थान की। तो राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी का मिशन 25 पूरा होता नजर आ रहा है। इस समय 24 सीटों पर भाजपा आगे चल रही है और एक सीट पर उनकी समर्थित पार्टी रालोपा के उम्मीदवार हनुमान बेनीवाल करीब एक लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। नागौर से हनुमान बेनीवाल ज्योति मिर्धा से एक लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। ये हॉट सीट मानी जा रही थी और यहाँ से अब ज्योति मिर्धा के लिए कवर करना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। बात करें बाड़मेर सीट की तो यहाँ से मानवेंद्र सिंह एक लाख दस हज़ार वोटों से पिछड़ते नजर आ रहे हैं इस वक्त तक। भाजपा के उम्मीदवार पूर्व विधायक कैलाश चौधरी बढ़त बनाए हुए हैं एक लाख दस हज़ार वोटों से बाड़मेर जैसलमेर सीट से। अजमेर लोकसभा सीट से बहुत बड़े गैप से कांग्रेस के रिजू झुंझुनूवाला हारते नजर आ रहे हैं और भागीरथ चौधरी दो लाख वोटों से आगे चल रहे हैं, दो लाख से भी अधिक वोटों से आगे चल रहे हैं। jhalawar बारह सीट की बात करें तो मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के पुत्र दुष्यंत सिंह करीब ढाई लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। churu लोकसभा सीट से राहुल कस्वां दो लाख, करीब दो लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। bhilwara से सुभाष बहेड़िया चार लाख से अधिक वोटों से जीत चुके हैं। दो सीटों पर जीत का ऐलान हो चुका है। bhilwara से भाजपा के सुभाष बहेड़िया चार लाख वोटों से जीत चुके हैं और गंगानगर सीट से भाजपा के निहालचंद मेघवाल, पूर्व मंत्री निहालचंद मेघवाल भी चुनाव जीत चुके हैं। भरत रेवतराम मेघवाल गंगानगर से चुनाव हार चुके हैं। उदयपुर से भाजपा के अर्जुन लाल मीणा एक पॉइंट चौरासी लाख, एक लाख चौरासी हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। कोटा बूंदी से ओम बिरला करीब एक लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। दौसा से भाजपा की जसकौर मीणा पैंतीस हजार वोटों से आगे चल रही है। jaipur शहर से रामचरण बोहरा करीब डेढ़ लाख वोटों से ज्योति खंडेलवाल से आगे चल रहे हैं। Bikaner से अर्जुन राम मेघवाल, मदन मोहन मेघवाल से करीब डेढ़ लाख, एक लाख उनचास हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। पाली से पीपी चौधरी कांग्रेस के बद्री जाखड़ से करीब तीन लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। अलवर से बाबा बालकनाथ, अलवर से बाबा बालकनाथ करीब पौने दो लाख वोटों से कांग्रेस के दिग्गज नेता यहाँ से हार रहे हैं चुनाव।
भंवर जितेंद्र सिंह और बाबा बालकनाथ अलवर से करीब लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। सीकर की बात करें तो पूर्व केंद्रीय मंत्री कांग्रेस के उम्मीदवार सुभाष महरिया एक लाख से अधिक वोटों से हारते नजर आ रहे हैं और स्वामी सुमेधानंद सरस्वती यहां से जीतते नजर आ रहे हैं। बात करें जालोर सीट की तो जालोर सीट पर भाजपा के देवजी पटेल एक लाख तिरासी हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। टोंक सवाई माधोपुर से सुखवीर सिंह जौनपुरिया तैंतीस हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। बांसवाड़ा से कनकमल कटारा एक लाख बानवे हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। करौली धौलपुर से मनोज राजौरिया पचास हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। और जोधपुर जोधपुर से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पुत्र वैभव गहलोत हार रहे हैं चुनाव, करीब डेढ़ लाखों डेढ़ लाख वोटों से वो पिछड़ गए हैं और भाजपा के केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह चुनाव जीतते नजर आ रहे हैं। jaipur ग्रामीण से राज्यवर्धन सिंह राठौड़ एक लाख पचपन हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। bharatpur से रंजीता कोहली डेढ़ लाख वोटों से आगे चल रही है। rajsamand से दिया कुमारी आगे चल रही हैं। चित्तौड़गढ़ से <clears throat> सीपी जोशी तीन लाख वोटों से आगे चल रहे हैं। भाजपा के सीपी जोशी तीन लाख वोटों से आगे चल रहे हैं और झुंझुनू से श्रवण कुमार एक लाख वोटों से यानी नब्बे हजार वोटों से चुनाव हार रहे हैं। मैंने आपको बताया निहाल चंद मेघवाल चुनाव जीत चुके हैं। तो अब तक के रुझानों में भाजपा समस्त सीटों पर आगे चल रही है और कांग्रेस का राजस्थान में खाता भी खुलता नजर आ नहीं आ रहा है। इसे कहते हैं जोर का झटका और बहुत जोर से लगा है। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री है और एक सीट के लिए भी कांग्रेस तरस गई है। नरेंद्र मोदी का अंडर करंट सिर चढ़कर बोल रहा है। और सबसे बड़ी खबर यह है कि अमेठी से राहुल गांधी इस वक्त तक पिछड़ते नजर आ रहे हैं, असदुद्दीन ओवैसी पीछे चल रहे हैं, दिग्विजय सिंह पीछे चल रहे हैं। तो देश भर में भी बहुत बड़ा उलटफेर होगा, कई दिग्गज चुनाव हारने जा रहे हैं।